Hello everyone, welcome to studytube. इस वीडियो में हम लोग मोनेरा जगत के ऊपर प्रश्नों को करने वाले हैं। Mission Railway के अंदर ये हमारा एक नया वीडियो है। इस वीडियो में हम लोग किंगडम मोनेरा, किंगडम मोनेरा के ऊपर 50 प्रश्नों को करने वाले हैं। देखिए, किंगडम मोनेरा के अंदर केवल और केवल आपके जीवाणु आते हैं, केवल और केवल बैक्टीरिया आते हैं। तो आप ये भी बोल सकते हो कि इस वीडियो में हम लोग केवल और केवल जीवाणुओं के ऊपर प्रश्नों को करने वाले हैं। आर एच विटेकर ने पांच जगत वर्गीकरण दिया था। पहला था हमारा मोनेरा जगत, उसके बाद प्रोटिस्टा जगत, उसके बाद कवक जगत, उसके बाद पादप जगत, उसके बाद जंतु जगत। इन सारे ही जगत के ऊपर सेपरेट वीडियोज आएंगे। तो इस वाले वीडियो में हम लोग किंगडम मोनेरा को कवर करने जा रहे हैं। तो जो भी प्रश्न मैं आपको करवाऊंगा काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये जो 50 प्रश्न है, इन प्रश्नों का पीडीएफ अगर आपको चाहिए ए फोर साइज में, तो आप हमारे ऐप पर जाकर के इस पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। ऐप डाउनलोड करने का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां पर जाइए, साइन इन कीजिए। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करना, यहाँ पर क्लिक करना, यहाँ पर क्लिक करने के बाद फ्री मटेरियल नाम का एक ऑप्शन मिलेगा, उसमें जाना, Mission Railway 2024 नाम से एक फोल्डर मिलेगा और आपको ये पीडीएफ मिल जाएगा। एक तो मिलेगा प्रश्नों का पीडीएफ, दूसरा मिलेगा जो मैं अभी आपको बताऊंगा पीपीटी पर, उसका पीडीएफ। यही पीडीएफ है जो यहाँ पर आप देख पा रहे हो पिक्चर में, सेम पीडीएफ आपको मिलेगा ऐप पर। अब जैसा कि मैंने आपसे कहा कि किंगडम मोनेरा में केवल और केवल बैक्टीरिया ही आते हैं, सारे बैक्टीरिया किंगडम मोनेरा में ही आते हैं, तो हम लोग क्या करते हैं कि पहले थोड़ा सा देख लेते हैं कि बैक्टीरिया की संरचना होती कैसी है। कम से कम कुछ तो आपको पता होना चाहिए बैक्टीरिया के बारे में कि बैक्टीरिया के पास कौन कौन सी संरचनाएं हैं। इससे पहले सेल चैप्टर हम लोगों ने पढ़ा था। सेल चैप्टर में हम लोगों ने यूकैरियोटिक एंड प्रोकैरियोटिक जो सेल होते हैं उनमें अंतर को देखा था। जो प्रोकैरियोट्स होते हैं, प्रोकैरियोटिक सेल जो होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा सिंपल होते हैं, ज़्यादा कुछ उसमें होता नहीं है। तो सारे के सारे जो बैक्टीरिया होते हैं वो आपके प्रोकैरियोटिक ही होते हैं, सारे प्रोकैरियोट्स ही होते हैं। तो प्रोकैरियोटिक सेल के बारे में जो आपने पढ़ा था ना, समझ लो वही आपने बैक्टीरिया के बारे में पढ़ा था। फिर भी हम लोग थोड़ा सा यहाँ पर चर्चा जरूर करेंगे क्योंकि बैक्टीरिया के बारे में ही हम लोग आज के इस वीडियो में प्रश्नों को करने वाले हैं। जैसे आप पढ़ते हो कि जो जंतु कोशिका है उसमें कोशिका भित्ति नहीं होती है, कोशिका झिल्ली के बाहर कोशिका भित्ति नहीं होती है। पादप कोशिका में कोशिका भित्ति होती है, कवक के कोशिका भित्ति में, कवक के कोशिका में कोशिका भित्ति होती है। जो आपके बैक्टीरिया होते हैं उनके पास भी कोशिका झिल्ली के बाहर कोशिका भित्ति होती है, लेकिन कोशिका भित्ति के बाहर एक और परत होती है इसमें, जिसे हम लोग कैप्सूल बोलते हैं या ग्लाइकोकैलिक्स बोलते हैं, है ना। ये जो कैप्सूल है, ये जो कैप्सूल है, ये देख लो, जो सेल वॉल है इसके बाहर की परत है, कैप्सूल है सबसे बाहर, उसके बाद है सेल वॉल और उसके बाद है ये सेल मेम्ब्रेन। तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है। बैक्टीरिया के केस में सबसे बाहर कैप्सूल है, उसके बाद सेल वॉल है, उसके बाद सेल मेम्ब्रेन है। सेल मेम्ब्रेन के अंदर क्या मिलेगा? साइटोप्लाज्म मिलेगा। साइटोप्लाज्म में क्या मिलेगा? राइबोसोम मिलेगा। कौन सा राइबोसोम मिलेगा? सेवेंटी एस टाइप का मिलेगा, सेवेंटी एस टाइप का मिलेगा, सेवेंटी एस। अगर यहीं पर यूकैरियोटिक ये सेल होती तो वहां पर एट्टी एस मिलता है ना, सेवेंटी एस, सेवेंटी एस।
ये राइबोसोम मिलेगा। साइटोप्लाज्म में और कौन सा कोशिकांग है? कोई नहीं है, केवल राइबोसोम ही है। उसके बाद हम लोग जानते हैं कि जो प्रोकैरियोटिक सेल होते हैं उसमें वास्तविक केंद्रक का अभाव होता है, उसमें ट्रू न्यूक्लियस नहीं होता है। ट्रू न्यूक्लियस के पास क्या है कि केंद्रक झिल्ली होती है, दो दो झिल्लियां होती हैं, अंदर वाली झिल्ली बाहर वाली झिल्ली, उसमें फिर डीएनए होता है, डीएनए के साथ हिस्टोन प्रोटीन होता है। यहां पर क्या है, साइटोप्लाज्म में केवल और केवल आपको डीएनए मिलेगा, केवल और केवल डीएनए मिलेगा। डीएनए के बाहर केंद्रक झिल्ली आपको नहीं दिखाई पड़ेगी, ना ही डीएनए के साथ हिस्टोन प्रोटीन आपको दिखेगा, केवल डीएनए मिलेगा। इसीलिए इसके डीएनए को हम लोग न्यूक्लियोइड बोल देते हैं। याद रखिएगा, ट्रू न्यूक्लियस नहीं है। देख रहे हो, साइटोप्लाज्म में, साइटोप्लाज्म में ये जो डीएनए है ये ऐसे बिखरा पड़ा हुआ है, नंगा पड़ा हुआ है, इसे हम लोग क्या बोलते हैं? केंद्रकाभ बोलते हैं। हिंदी में केंद्रकाभ, इंग्लिश में न्यूक्लियोइड बोलते हैं। उसके बाद ये जो डीएनए है ये तो अनुवांशिक पदार्थ है। इसके अलावा एक और डीएनए होता है जिसे हम लोग प्लाज्मिड कहते हैं, जिसे हम लोग क्या कहते हैं? प्लाज्मिड कहते हैं। ये प्लाज्मिड है, ये आपको ध्यान में रखना है, ये आपको ध्यान में रखना है। प्लाज्मिड जो है ये आपको मिलेगा बैक्टीरिया के अंदर। उसके बाद कुछ संरचनाएं और हैं, जैसे कि यहां पर देख लो पिलाई है। पिलाई को हम हम लोग हिंदी में रोम बोलते हैं। अब जैसे मान लो दो बैक्टीरिया है, उसको आपस में कुछ लेन देन करना है, एक बैक्टीरिया के साइटोप्लाज्म से दूसरे बैक्टीरिया के साइटोप्लाज्म में कुछ भेजना है, पिलाई की मदद से भेज दिया जाएगा। लैंगिक जनन होता है पिलाई के माध्यम से, दो बैक्टीरिया आएंगे, दोनों का पिलाई एक दूसरे के साथ कंजुगेशन करेंगे और फिर एक बैक्टीरिया के साइटोप्लाज्म से दूसरे बैक्टीरिया के साइटोप्लाज्म में सामानों का ट्रांसफर हो जाएगा। तो पिलाई इसमें यूज यूजफुल है। उसके बाद देखो फ्लैजिलम है। अब जिस बैक्टीरिया को खुद से चलना है उसको पानी के बहाव की आवश्यकता नहीं है, वो खुद से ही चलना चाहता है, एक जगह से दूसरे जगह जाना चाहता है, तो उसके पास पक्का है कि फ्लैजिला, फ्लैजिला प्लूरल वर्ड है, फ्लैजिलम सिंगुलर वर्ड होता है, फ्लैजिलम को हम लोग हिंदी में कशाभिका बोलते हैं। अब इस वाले बैक्टीरिया में आपको देखो फ्लैजिलम दिखाया गया है, मतलब ये जो बैक्टीरिया है ये मोटाइल है। मोटाइल बोले तो चल जीवाणु है, है ना, चल जीवाणु, ये चल सकता है। हमारे ह्यूमन बॉडी में केवल शुक्राणु ही है, स्पर्म ही है जिनके पास फ्लैजिला है, क्योंकि इनको जाना है महिला के योनि से फेलोपियन ट्यूब तक, तो वो खुद से चला जाता है। ऐसे ही जिन बैक्टीरिया के पास खुद का भाई अपना फ्लैजिला है, फ्लैजिला एक दो बहुत सारे भी हो सकते हैं, वो खुद ही चले जाते हैं एक स्थान से दूसरे स्थान तक, और जिनके पास नहीं है उन्हें चाहिए कोई ना कोई पहुंचाने वाला, ले जाने वाला एक स्थान से दूसरे स्थान तक। तो ये फ्लैजिलम है जो कि लोकोमोटरी स्ट्रक्चर है, एक स्थान से दूसरे स्थान तक बैक्टीरिया को लेकर के जाना है, उसमें यह संरचना जो है यूज यूजफुल है। पांच जगत वर्गीकरण किसने दिया? आर एच विट्टीकर नाम के वैज्ञानिक थे जिन्होंने पांच जगत वर्गीकरण दिया, तो डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। देखो कैरोलस लीनियस ने सबसे पहले क्या किया कि दो जगत वर्गीकरण दिया, दो जगत वर्गीकरण दिया, इन्होंने दिया पादप जगत और जंतु जगत, इन्होंने दिया पादप जगत और जंतु जगत, इन्होंने दिया प्लांट किंगडम और दिया इन्होंने एनिमल किंगडम, और इन्होंने एनिमल किंगडम दिया। उसके बाद आते हैं हिकल साहब। हिकल ने तीन जगत वर्गीकरण दिया, हिकल ने तीन जगत वर्गीकरण दिया। और देखो प्लांट किंगडम, एनिमल किंगडम इन्होंने दे दिया था। तो हिकल आए, इन्होंने दिया प्रोटिस्टा जगत, इन्होंने दिया प्रोटिस्टा जगत, प्रोटिस्टा किंगडम। उसके बाद कॉपलैंड साहब, इन्होंने दिया चार जगत वर्गीकरण, चार जगत वर्गीकरण। तो प्लांट, एनिमल, प्रोटिस्टा ऑलरेडी आ चुका था, तो इन्होंने दिया मोनेरा जगत, तो मोनेरा जगत इन्होंने दे दिया। फिर आए आर एच विटिकर साहब, इन्होंने दिया पांच जगत वर्गीकरण और इन्होंने लाया कवक जगत को। तो ये सारी बातें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है। जीवों की तीन अनुक्षेत्र प्रणाली किसने दिया? अब पांच जगत वर्गीकरण दिया आर एच विटिकर ने। उसके बाद आया छह जगत वर्गीकरण जो अभी प्रचलित नहीं है, लेकिन आपको ध्यान में रखना है। छह जगत वर्गीकरण ये दिया था कार्ल वूज ने, ये दिया था कार्ल वूज ने। और इसी छह जगत वर्गीकरण को हम लोग क्या कहते हैं? इसी छह जगत वर्गीकरण को, इसी छह जगत वर्गीकरण को हम लोग तीन अनुक्षेत्र प्रणाली कहते हैं, थ्री डोमेन सिस्टम कहते हैं, जिसके बारे में हम लोगों ने इससे पहले वाले वीडियो में भी चर्चा किया हुआ है। सभी प्रोकैरियोटिक जीवों को किस जगत में रखा गया है? प्रोकैरियोटिक जीवों के लिए एक ही किंगडम है, वो है किंगडम मोनेरा। तो ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अच्छा, किंगडम मोनेरा के अंदर आने वाले जीव वो प्रोकैरियोटिक तो होते ही हैं, साथ में क्या होते हैं? एक कोशिकीय होते हैं। साथ में क्या होते हैं? एक कोशिकीय होते हैं, यूनिसेलुलर होते हैं, और साथ में क्या है? प्रोकैरियोट्स हैं। साथ में क्या है? प्रोकैरियोट्स हैं। जो प्रोटिस्टा जगत के जीव हैं ये भी आपके एक कोशिकीय ही होते हैं, है ना, ये भी आपके एक कोशिकीय ही होते हैं, लेकिन ये होते हैं आपके यूकैरियोट्स, ये होते हैं यूकैरियोट्स। इसके अलावा बाकी के जो तीन जगत है, कवक जगत, पादप जगत, जंतु जगत, उनमें आने वाले सारे जीव जो हैं आपके बहुकोशिकीय और यूकैरियोट्स होते हैं। किस जगत के जीवों में कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है? कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है, है ना, नहीं पाई जाती है, कोशिका भित्ति जो है नहीं पाई जाती है। अधिकांश जीवों के कोशिका में कोशिका भित्ति होती है, चाहे मोनेरा जगत के जीव देख लो, चाहे प्रोटिस्टा का देख लो, चाहे पादप का देख लो, चाहे आप देख लो कवक का। बस जंतु जगत है जिसके जीवों के पास कोशिका भित्ति नहीं होती है। अपवाद हो तो अलग चीज है, लेकिन जंतुओं के पास कोशिका भित्ति नहीं होती है। बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। पादप के पास कोशिका भित्ति होती है। पूछ दिया जाए कि पादप और शैवालों के पास जो कोशिका भित्ति है किससे बनी होती है, तो आंसर आपका होगा सेलुलोज। सेलुलोज की कोशिका भित्ति होती है। जो कवक जगत है इसके पास भी कोशिका भित्ति होती है, काइटिन की बनी होती है। और जो मोनेरा जगत है इसके पास कोशिका भित्ति होती है पेप्टिडोग्लाइकन, पेप्टिडोग्लाइकन, ये कोशिका भित्ति होती है। हाँ, इससे बनी हुई कोशिका भित्ति होती है, इसी को म्यूरिन भी कहा जाता है, है ना, म्यूरिन भी कहा जाता है। बैक्टीरिया किस जगत के अंतर्गत आते हैं? सारे बैक्टीरिया मोनेरा में आते हैं। मोनेरा जगत के अंदर सारे आने वाले जो जीव हैं वो बैक्टीरिया ही बैक्टीरिया है। मोनेरा जगत के सदस्य हैं, मोनेरा जगत के सदस्य हैं आद्य बैक्टीरिया, जिसे हम लोग इंग्लिश में आर्की बैक्टीरिया कहते हैं, है ना, आर्की बैक्टीरिया कहते हैं। उसके बाद है साइनो बैक्टीरिया, जिसे हम लोग ब्लू ग्रीन एल्गी कहते हैं। उसके बाद है माइकोप्लाज्मा। ये सारे के सारे जो है आते हैं आपके मोनेरा जगत में। देखो साइनो बैक्टीरिया, माइकोप्लाज्मा, आद्य बैक्टीरिया, ये सारे बैक्टीरिया ही है। हम भले माइकोप्लाज्मा माइकोप्लाज्मा अलग से बोलते हैं, बट है तो बैक्टीरिया ही। जो मोनेरा जगत है ना, मोनेरा जगत, इसके अंदर जो बैक्टीरिया आते हैं इसे दो पार्ट्स में बांट दिया गया है। एक को कहा गया है आर्की बैक्टीरिया, आद्य जीवाणु, और दूसरे वाले को कहा गया है you bacteria. You bacteria, you का मतलब होता है सत्य, तो यह है सत्य जीवाणु, यह है सत्य जीवाणु और यह आद्य जीवाणु। जीवाणुओं में जो सबसे पहले आए जीवाणु इस धरती पे, देखो इस धरती पर सबसे पहले जीवाणु ही आए थे, बैक्टीरिया ही आए थे। तो जो सबसे पहले बैक्टीरिया आए थे ना, वही है ये आर्की बैक्टीरिया। ये आर्की बैक्टीरिया ये वही है, ये सबसे पहले धरती पर आए थे। अत्यंत कठिन वास स्थानों में पाए जाते हैं, अत्यंत कठिन वास स्थानों में पाए जाते हैं आपके ये आर्की बैक्टीरिया, है ना, आर्की बैक्टीरिया। मोनेरा जगत के अंदर दो टाइप के bacteria, archaebacteria and eubacteria. Archaebacteria को छोड़ दो तो बाकी जो भी बैक्टीरिया है सारे को हम लोग यू बैक्टीरिया ही बोलते हैं। आर्की बैक्टीरिया जो है ये अत्यंत कठिन वास स्थानों पर पाए जाते हैं, जहां कोई जीव जाने का सोच नहीं सकता वहां ये मजे के साथ रहते हैं। चाहे आप चले जाओ समुद्र की गहराई में, हाई प्रेशर पर ये रह लेते हैं। चाहे आप चले जाओ रेगिस्तान में, पानी नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, हम तो रह ही लेंगे। चाहे आप चले जाओ जो गर्म पानी के झरने होते हैं वहां, वहां पर ये नहाते हुए मिल जाएंगे। हॉट स्प्रिंग, हाई टेम्परेचर होता है। उसके बाद भाई बर्फ में दूसरे बैक्टीरिया जम जाएंगे, ये मजे के साथ रहेंगे। सॉल्टी एरिया है ना, सॉल्टी एरिया जहां नमक ज्यादा है वहां ये रह लेंगे। तो जहां अन्य जीवाणु रहने का सोच नहीं सकते हैं वहां ये बड़े ही मजे के साथ रहते हैं। तो इन सारे जगहों पर आपको जो है ये आर्की बैक्टीरिया देखने को मिल जाएंगे। हेलोफाइल्स आदि जीवाणु डैश में पाए जाते हैं। हेलोफाइल्स, हेलो का मतलब क्या होता है? नमक। हेलो का मतलब नमक, फाइल्स का मतलब प्यार करने वाला। जो आद्य जीवाणु नमक को प्यार करते हैं, कहने का मतलब क्या हुआ? अत्यंत लवणीय क्षेत्र में ये रहते हैं, नमक से कोई दिक्कत नहीं, ये नमक को प्यार करते हैं। ऐसे जीवाणु को हम लोग हेलोफाइल्स बोलते हैं। अच्छा, गर्म झरनों में पाए जाने वाले आर्की बैक्टीरिया को हम लोग कहते हैं थर्मो एसिडोफाइल। थर्मो बोले तो टेम्परेचर ज़्यादा है, कोई दिक्कत नहीं। एसिडो बोले तो एसिडो, थर्मो एसिडो, एसिडो बोले तो एसिडिक मीडियम है, पीएच अगर कम भी है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, हम इसको क्या करते हैं, प्यार करते हैं, थर्मो एसिडोफाइल्स। उसके बाद दलदली क्षेत्र, दलदली क्षेत्र में पाए जाने वाले जो जीवाणु होते हैं, हम बोलते हैं ना कि दलदली क्षेत्र में मीथेन गैस का उत्पादन होता है, क्यों होता है? या फिर गोबर गैस से हम लोग मीथेन, गोबर गैस को हम लोग मीथेन गैस बोलते हैं, गोबर, गोबर से हम लोग मीथेन गैस जो है प्रोड्यूस करते हैं। कैसे होता है? आर्की बैक्टीरिया के कारण। चाहे ये दलदली क्षेत्र है, चाहे ये दलदली क्षेत्र है, चाहे गाय एवं भैंस से जो गोबर हमें मिलते हैं उनमें होते हैं आपके आर्की बैक्टीरिया जो कहलाते हैं आपके मिथेनोजेंस। मिथेनोजेंस ये क्या करते हैं? ये मीथेन प्रोड्यूस करते हैं, ये मीथेन प्रोड्यूस करते हैं, ये मीथेन प्रोड्यूस करते हैं। दलदली क्षेत्र, मार्शी एरिया, मीथेन को हम लोग मार्श गैस बोलते हैं। क्यों? क्योंकि मार्शी एरिया में मीथेन गैस जो है पाई जाती है आर्की बैक्टीरिया के कारण। यही यही वो जीवाणु है जिनके, जिसके कारण मीथेन गैस पाई जाती है। गोबर से हम लोग मीथेन गैस प्रोड्यूस करते हैं, गोबर गैस, मीथेन गैस आर्की बैक्टीरिया के कारण, क्योंकि जो गोबर इनके आंत में है तो जो गोबर इनसे बाहर आता है वहाँ भी ये आर्की बैक्टीरिया मौजूद होते हैं। तो मिथेनोजेंस भी अपने आप में आर्की बैक्टीरिया है। अनेक रूमिनेंट पशुओं के आंत में पाए जाते हैं। अनेक रूमिनेंट पशु, वही जैसे गाय है, जैसे कि भैंस है, जो जुगाली करते हैं, उनके आंत में पाए जाते हैं मिथेनोजेंस, जो मीथेन गैस प्रोड्यूस करते हैं। हेलोफाइल्स कहाँ मिलेंगे? सॉल्टी एरिया में। इनको नमक पसंद है, इनको नमक पसंद है, सॉल्टी एरिया। आपके टूथपेस्ट में नमक है तो हमें दे दीजिए, हम तो हेलोफाइल्स हैं। थर्मो एसिडोफाइल ये मिल जाएगा हॉट स्प्रिंग। हॉट स्प्रिंग का मतलब समझते हो? गर्म पानी के झरने, धरती से जो है गर्म पानी बाहर, धरती से गर्म पानी जो है बाहर आता है झरनों के रूप में। माइकोप्लाज्मा के बारे में, माइकोप्लाज्मा का आप साइज याद रखें, माइकोप्लाज्मा का आप साइज याद रखें पॉइंट वन से लेकर के पॉइंट एट माइक्रोमीटर, ये रेंज याद रखो, या फिर आप एक और याद रखो पॉइंट वन से लेकर के पॉइंट थ्री माइक्रोमीटर, ठीक है। एक माइक्रोमीटर ये बराबर होता है दस पे पावर माइनस छः मीटर, ये साइज होता है।
किस जीव को पादप जगत का जोकर कहा जाता है? किस जीव को पादप जगत का जोकर कहा जाता है? अब देखो इसका आंसर तो है भैया माइकोप्लाज्मा। अब माइकोप्लाज्मा है मोनेरा जगत का और कहा जा रहा है पादप जगत का जोकर। ऐसा क्यों? क्योंकि दो जगत वर्गीकरण लिनियस ने जब दिया था उस समय सारे बैक्टीरिया जो है वो प्लांट किंगडम में आते थे। तो प्लांट किंगडम के अंदर आपको पता है सेल वॉल होती है, बैक्टीरिया के पास भी सेल वॉल तो होती ही है, लेकिन माइकोप्लाज्मा के पास सेल वॉल नहीं है। तो सेल वॉल ना होने के कारण, क्योंकि सेल वॉल जो है वो दृढ़ होती है, रिजिड होती है, तो सेल वॉल नहीं होने के कारण जो है ये अपने शेप को आराम से चेंज कर लेते थे, शेप को चेंज कर लेते थे। तो इसे कहा गया पादप जगत का ये तो जोकर है, ये अपना बार बार शेप चेंज कर लेता है, जैसे जोकर जो है अपने आप को, अपने चेहरे को, अपने रंग रूप को जो है बदलता रहता है ना, ठीक वैसे ही माइकोप्लाज्मा। एक्टिनोमाइसिटीज, देखो माइसिटीज ये जो सफिक्स है ना, ये जनरली हम लोग लगाते हैं कवक के साथ, लेकिन कमाल की बात यह है कि ये है आपके बैक्टीरिया। जो एक्टिनोमाइसिटीज है ये बैक्टीरिया का एक बड़ा वाला ग्रुप है, है ना। इनके अंदर जो है कई सारे बैक्टीरिया आते हैं। ये फंगस लाइक बैक्टीरिया है, कवक जैसा बैक्टीरिया है, ये जो है कवक जैसा बैक्टीरिया है, कवक जैसा बैक्टीरिया, ये ध्यान में रखिएगा। और ये जाने जाते हैं किसके लिए? एंटीबायोटिक के प्रोडक्शन के लिए। जो एंटीबायोटिक दवाइयाँ आप खाते हैं ना, वो एंटीबायोटिक दवाई बनाने में एंटीबायोटिक का इस्तेमाल होता है, और ज़्यादातर जो एंटीबायोटिक है ये एक्टिनोमाइसिटीज से ही प्राप्त होता है, है ना, एंटीबायोटिक प्रोडक्शन के लिए, एंटीबायोटिक प्रोडक्शन के लिए। डैश सबसे छोटी जीवित कोशिका है माइकोप्लाज्मा, मैंने आपसे साइज लिख दिया है पीछे, सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। विषाणु कनेक्टिंग लिंक है, है ना, संयोजक कड़ी है लिविंग और नॉन लिविंग के बीच में। जो विषाणु है ये क्या है? सजीव और निर्जीव के बीच की संयोजक कड़ी है विषाणु। पैरामीशियम के बारे में आप ध्यान में रख सकते हो, चप्पल जैसी आकृति होती है इसकी, है ना, चप्पल जैसी, चप्पल जैसी आकृति होती है, चप्पल जैसी आकृति होती है, चप्पल जैसी आकृति होती है इसकी। माइकोप्लाज्मा के संदर्भ में गलत कथन चुने। ये अपनी आकृति को बदल सकते हैं क्योंकि इनके पास सेल वॉल नहीं है तो ये बदल लेते हैं, है ना। सेल वॉल नहीं है, सेल वॉल नहीं है तो ये बदल लेते हैं अपनी आकृति को, और यही कारण है, यही कारण है कि माइकोप्लाज्मा को प्लांट किंगडम का जोकर कहा जाता है। इन्हें पीपीएलओ भी कहा जाता है, pleuro pneumonia like organism, full form होता है प्लूरो निमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म, तो ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है। पीपीएलओ का फुल फॉर्म लिख दूं यहाँ पे, PPLO, pleuro pneumonia, pneumonia like organism, प्राणियों और पादपों के लिए रोगजनक होती है। ये जंतु और जो पादप होते हैं दोनों में रोग कर सकते हैं। और ये जो माइकोप्लाज्मा है ऑक्सीजन में भी जिंदा रह लेते हैं, ऑक्सीजन नहीं हो तो भी जिंदा रह लेते हैं, ऑक्सीजन मिले तो भी ठीक, ना मिले तो भी ठीक, दोनों में वाह वाह। आंसर हमारा डी हो जाएगा क्योंकि इसमें लिखा है ऑक्सीजन के अभाव में ये नष्ट हो जाती है, ये नष्ट नहीं होंगे, ये उसके बाद भी मजे के साथ रहेंगे। निम्न में से किसे नील हरित शैवाल भी कहा जाता है? देखो पहले नील हरित शैवाल कहा जाता था, पहले नील नील हरित शैवाल कहा जाता था क्योंकि पहले तो प्लांट किंगडम में रखा गया था इसे, बाद में पता चला ये तो बैक्टीरिया है, तो साइनोबैक्टीरिया हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो आर्की बैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया, माइकोप्लाज्मा ये सब कौन से किंगडम में आएंगे? किंगडम मोनेरा में आएंगे। साइनोबैक्टीरिया की कोशिका भित्ति डैश की बनी होती है। देखो आर्की बैक्टीरिया की कोशिका भित्ति जो होती है वो उसकी जो संरचना है वो अलग होती है, हमें नहीं जानना है। आर्की बैक्टीरिया की जो कोशिका भित्ति है उसकी संरचना कुछ अलग होती है, जिसके कारण वो इतने अत्यंत कठिन वास स्थानों पर रह लेते हैं। आर्की बैक्टीरिया की कोशिका भित्ति की जो बनावट है वो थोड़ी अलग होती है, इसीलिए वो कठिन स्थानों पर भी रह लेते हैं। बाकी सारे जो भी बैक्टीरिया होते हैं, चाहे साइनोबैक्टीरिया है या फिर अन्य जो बैक्टीरिया है, उनकी कोशिका भित्ति जो है पेप्टिडोग्लाइकन की बनी होती है। पेप्टिडोग्लाइकन की बनी होती है जिसे म्यूरिन भी कहा जाता है। इसमें आपका पॉलीसेकेराइड है, यानी कि कार्बोहाइड्रेट, कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट पॉलीसेकेराइड है, और इसमें आपको मिल जाएगा क्या? Amino acid, amino acid. Cellulose की कोशिका भित्ति ये ये आपको प्लांट में, प्लांट में, शैवालों में, काइटिन की कोशिका भित्ति कवकों में। निम्न में से कौन प्रकाश संश्लेषी स्वपोषी है? देखिए स्वपोषी का मतलब क्या हुआ? स्वपोषी का मतलब क्या हुआ? जो अपना खाना खुद से बना ले उसे हम लोग स्वपोषी बोलेंगे, ठीक है। और प्रकाश संश्लेषी का मतलब क्या हुआ? जो खाना पकाने के लिए, जैसे हम लोग खाना पकाने के लिए एलपीजी का इस्तेमाल करते हैं, बिना एलपीजी को जलाए हमें एनर्जी नहीं मिलेगी और ना हम खाना पका पाएंगे। वैसे ही जो स्वपोषी होते हैं उन्हें चाहिए एनर्जी खाना पकाने के लिए। अब खाना पकाने के लिए अगर एनर्जी के तौर पर लाइट एनर्जी का इस्तेमाल हो रहा है तो उसी को हम लोग प्रकाश संश्लेषी स्वपोषी कहेंगे। ये जरूरी नहीं है कि हर स्वपोषी लाइट एनर्जी का इस्तेमाल करे खाना बनाने के लिए, लेकिन जो करते हैं उसे हम लोग प्रकाश संश्लेषी स्वपोषी कहते हैं। तो फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ बोलते हैं, है ना, फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ बोलते हैं या फिर फोटो ऑटोट्रॉफ बोलते हैं, ये भी हम बोल सकते हैं। तो जो सोर्स ऑफ एनर्जी है, इसमें जो ऊर्जा का स्रोत है, सोर्स ऑफ एनर्जी है, वो क्या है? लाइट। वो क्या है? लाइट। तो जो आपके साइनोबैक्टीरिया होते हैं ये स्वपोषी होते हैं और साथ में प्रकाश संश्लेषी होते हैं। ये लाइट एनर्जी का इस्तेमाल करते हैं अपना भोजन बनाने के लिए। ये फोटोसिंथेटिक होते हैं, ठीक है, ये फोटोसिंथेटिक होते हैं। मैं यहाँ पर लिखता हूँ, देखो ये फोटोसिंथेटिक होते हैं, फोटोसिंथेटिक होते हैं और साथ में ये ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेटिक करते हैं, ऑक्सीजेनिक, ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस करते हैं। मतलब ये हुआ कि ये जो है जब फोटोसिंथेसिस करते हैं तो बाई प्रोडक्ट के रूप में, बाई प्रोडक्ट के रूप में जो है ऑक्सीजन गैस बनती है, है ना, O2 जो है बनती है। बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। जो कवक है ये परपोषी होते हैं, सारे कवक परपोषी होते हैं। नील हरित शैवाल को नीला रंग देता है, नील हरित शैवाल को नीला रंग देता है, नीला रंग देता है फाइकोसाइनिन, फाइकोसाइनिन ये ब्लू कलर देता है। फाइकोएरिथ्रिन ये देगा रेड कलर और हरा कलर देगा क्लोरोफिल ए। देखिए याद रखिएगा साइनोबैक्टीरिया के अंदर ना, जैसे कि जो पादप होते हैं उनमें क्लोरोफिल ए पाया जाता है, वैसे ही जो साइनोबैक्टीरिया होते हैं इनमें क्लोरोफिल ए पाया जाता है, इनमें क्लोरोफिल ए पाया जाता है, है ना, क्लोरोफिल ए पाया जाता है, ये ध्यान में रखिएगा। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा? फाइकोसाइनिन, ए हमारा राइट आंसर। नाइट्रोजन को स्थिर करने वाले साइनोबैक्टीरिया है, नाइट्रोजन को स्थिर करने वाले साइनोबैक्टीरिया पूछा है, साइनोबैक्टीरिया, सारे साइनोबैक्टीरिया नाइट्रोजन को स्थिर नहीं करते हैं, कुछ करते हैं जिनका नाम मैं आपको बता रहा हूं, ये आपको अच्छे से ध्यान में रखना है, एकदम से रट लेना है, एकदम से रट लेना है, आएगा तो यहीं से आएगा। दो नाम बताऊंगा, एक है नॉस्टॉक, नॉस्टॉक और दूसरा है एनाबीना। नॉस्टॉक एंड एनाबीना, ये साइनोबैक्टीरिया है, ये नाइट्रोजन को फिक्स करते हैं, है ना, ये नाइट्रोजन को फिक्स करते हैं। नाइट्रोजन को फिक्स करते हैं मतलब क्या करते हैं, ये करते हैं जो वायुमंडलीय नाइट्रोजन है इसे अमोनिया में कन्वर्ट कर देते हैं। यही होता है आपका नाइट्रोजन फिक्सेशन, क्योंकि प्लांट जो है डायरेक्ट वायुमंडलीय नाइट्रोजन को नहीं ले सकते हैं, कोई काम का नहीं है, तो प्लांट के लिए जो है नाइट्रोजन को ये फिक्स कर देते हैं अमोनिया में। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो ये क्लोरेला है और जो क्लेमाइडोमोनास है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। सबसे पहली बात ये है ग्रीन एल्गी, ये है आपके ग्रीन एल्गी और ये है आपके एक कोशिकीय।
कुछ वैज्ञानिक इन दोनों को रखते हैं प्रोटिस्टा जगत में, क्योंकि ये एक कोशिका के साथ यूकैरियोटिक है, और कुछ इसको रखते हैं प्लांट किंगडम में ही, बोलते हैं कि ये अपवाद है, हम रखेंगे प्लांट किंगडम में। तो अलग अलग वैज्ञानिक इनको अलग अलग जगत में रख करके पढ़ते हैं, कुछ प्लांट किंगडम में तो कुछ किंगडम प्रोटिस्टा में। ये जो एल्गी है, सॉरी ये जो अलवा है, ये भी ग्रीन एल्गी है, ये भी ग्रीन एल्गी है, ये भी ग्रीन एल्गी है, ये ध्यान में रखेंगे आप, ये भी ग्रीन एल्गी है और ये दोनों भी ग्रीन एल्गी है, लेकिन ये एक कोशिकी है। एक्टिनोमाइसिटीज की संरचना मिलती है, मैंने आपसे कहा कवक से, कवक से मिलती है। एक्टिनोमाइसिटीज का प्रयोग किया जाता है, मैंने आपसे कहा एंटीबायोटिक, जितने भी आप एंटीबायोटिक दवाइयां देखते हैं उनमें से लगभग 60% जो दवाइयां हैं एक्टिनोमाइसिटीज से मिलने वाले एंटीबायोटिक से बनाई जाती है। पृथ्वी पर सर्वप्रथम किस जीव ने प्रकाश संश्लेषण कर ऑक्सीजन का उत्पादन किया? तो फोटोसिंथेसिस करके ऑक्सीजन का उत्पादन किया साइनोबैक्टीरिया। हम लोगों ने देखा कि साइनोबैक्टीरिया फोटोसिंथेसिस करते हैं और ऑक्सीजनिक करते हैं, यानी कि बाई प्रोडक्ट के रूप में ऑक्सीजन बनता है, बाई प्रोडक्ट बोले तो सह उत्पाद के रूप में ऑक्सीजन बनता है। सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। लाइकन क्या है? लाइकन जो है ये सहजीवीय संबंध है, किसके और किसके बीच में? कवक और कवक और शैवालों के बीच में, कवक और शैवालों के बीच में ये सहजीवीय संबंध है। साइनोबैक्टीरियम जो होते हैं या फिर नील हरित शैवाल जो होते हैं ये आपके करते हैं oxygenic, oxygenic photosynthesis, oxygenic photosynthesis. Oxygenic photosynthesis के लिए जल को तोड़ना पड़ता है, जल को तोड़ना पड़ता है। ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस के लिए जल को तोड़ना पड़ता है, वाटर का ब्रेकडाउन करना पड़ता है। क्यों करना पड़ता है? हाइड्रोजन के लिए। इसको तोड़ करके जो है हाइड्रोजन को निकाला जाता है। अब सवाल यह है कि भाई हाइड्रोजन क्यों चाहिए? हाइड्रोजन चाहिए रिडक्शन के लिए, अपचयन के लिए। अब किसको रिड्यूस करना है, किसका अपचयन करना है? देखो रिडक्शन क्या होता है, अपचयन क्या होता है? ऑक्सीजन का छोड़कर जाना या फिर हाइड्रोजन का जुड़ना अपचयन कहलाता है। तो यही हाइड्रोजन चाहिए होता है अपचयन के लिए। किसको अपचयित करवाना है भाई? कार्बन डाइऑक्साइड से, कार्बन डाइऑक्साइड को रिड्यूस करके ग्लूकोज बनाना है फोटोसिंथेसिस में।
इसके लिए क्या है कि अपचयन करवाना पड़ेगा। अपचयन के लिए हमें हाइड्रोजन चाहिए। अब हाइड्रोजन अगर जल से प्राप्त किया जा रहा है तो यहाँ पर ग्लूकोज के साथ साथ बाई प्रोडक्ट के रूप में ऑक्सीजन बनती है, वहीं से हमें ऑक्सीजन मिलती है। ठीक है, अगर इस हाइड्रोजन को प्राप्त करने के लिए वाटर का इस्तेमाल ना करके किसी और कंपाउंड का इस्तेमाल किया जाएगा, किसी और मॉलिक्यूल का इस्तेमाल किया जाएगा जिसमें ऑक्सीजन नहीं है, तो निश्चित रूप से हाइड्रोजन तो मिलेगा, लेकिन सह उत्पाद के रूप में ऑक्सीजन जो है नहीं मिलने वाली है। साइनोबैक्टीरिया है ऑक्सीजेनिक प्रकाश संश्लेषी। मैं आपको ऑलरेडी समझा चुका हूं कि ऑक्सीजेनिक प्रकाश संश्लेषी क्या करते हैं। ठीक है, अनऑक्सीजेनिक प्रकाश संश्लेषी में क्या होगा, क्योंकि प्रकाश संश्लेषी है तो लाइट एनर्जी का इस्तेमाल किया जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अनऑक्सीजेनिक है मतलब ऑक्सीजन जो है वो सह उत्पाद के रूप में नहीं बनेगी। मतलब यहां पर यह होगा कि जो कार्बन डाइऑक्साइड को ग्लूकोज में कन्वर्ट किया जाएगा, यहां पर ऐसे ग्लूकोज में कन्वर्ट किया जाएगा, तो यहां पर ऑक्सीजन जो है, ऑक्सीजन जो है ये नहीं बनेगी, ये नहीं बनेगी, ये नहीं बनेगी, ऑक्सीजन नहीं बनेगी। जैसे मान लो कि यहां पर आपको सल्फर मिल सकता है, है ना, सल्फर मिल सकता है। एग्जाम्पल के तौर पर उस बैक्टीरिया का नाम जो है आप ध्यान में रखिए, green sulphur bacteria, green sulphur bacteria. उसके बाद आप याद रखें पर्पल, पर्पल सल्फर बैक्टीरिया। ये क्या करते हैं, हाइड्रोजन को प्राप्त करने के लिए ये हाइड्रोजन सल्फाइड का इस्तेमाल करते हैं। वाटर के स्थान पर हाइड्रोजन सल्फाइड का इस्तेमाल करते हैं। यहां से इसको हाइड्रोजन मिलता है, यहां से इसको हाइड्रोजन मिलता है, और ये हाइड्रोजन जो है CO2 को रिड्यूस करके ग्लूकोज में कन्वर्ट कर देता है। लेकिन सह उत्पाद के रूप में यहाँ पर ऑक्सीजन नहीं मिलेगा भाई, क्योंकि हाइड्रोजन सल्फाइड का इस्तेमाल किया गया है। ठीक है, बाकी लाइट तो यहाँ पर चाहिए, लाइट एनर्जी तो यहाँ पर चाहिए, लाइट तो चाहिए, और साथ में पिगमेंट भी चाहिए, है ना। अगर फोटोसिंथेसिस हो रहा है तो पिगमेंट भी जो है यहाँ पर चाहिए। तो इसमें अलग पिगमेंट होता है इन सारे बैक्टीरिया में, क्लोरोफिल नहीं होता है। तो ये देखो, ये मैंने आपको बताया ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस, एनऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस के बारे में। अच्छा, कुछ जीवाणु होते हैं जो आपके रसायन स्वपोषी होते हैं। अब यहाँ पर देखो स्वपोषी है तो अपना खाना खुद से बनाएंगे, लेकिन रसायन स्वपोषी मतलब ये लाइट एनर्जी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। ये एनर्जी के लिए जो है कुछ इनऑर्गेनिक कंपाउंड या फिर ऑर्गेनिक कंपाउंड भी हो सकते हैं, उसको तोड़ेंगे, उसको तोड़ने पर इसको एनर्जी मिल जाएगी। और ये सारे जो बैक्टीरिया होते हैं इनके नाम जो है आपको ध्यान में रखने हैं। कुछ बैक्टीरिया है रसायन स्वपोषी जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, और नाइट्रोजन चक्र में ये बैक्टीरिया जो है इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। जैसे कि नाइट्रोसोमोनास है, नाइट्रोसोमोनास, ये नाम आपको ध्यान में रखना है। और आपको ध्यान में रखना है नाइट्रोकोकस, नाइट्रोकोकस, ये नाम आपको ध्यान में रखना है। और आपको ध्यान में रखना है नाइट्रोबैक्टर, नाइट्रोबैक्टर, ये आपको ध्यान में रखना है। ये सब क्या करते हैं, इन सब का जो सोर्स ऑफ एनर्जी होता है, source of energy, source of energy ये होता है केमिकल कंपाउंड, है ना। ये होता है केमिकल रिएक्शन बोल दो या फिर केमिकल कंपाउंड बोल दो, है ना। ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक कुछ भी हो सकता है केमिकल कंपाउंड। केमिकल कंपाउंड को ये तोड़ते हैं, वहां से इनको एनर्जी मिलती है और उस एनर्जी से ये अपना खाना पका लेते हैं। तो ये रसायन स्वपोषी के बारे में मैंने आपसे चर्चा किया, ठीक है। ऑक्सीजेनिक में जो आपके ग्रीन प्लांट्स होते हैं या फिर जो आपके एल्गी होते हैं, उसके बाद जो साइनोबैक्टीरिया है, ब्लू ग्रीन एल्गी, ये सारे आपके ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेटिक होते हैं। जीवाणु की खोज किसने की? जीवाणु की खोज की ल्यूवेनहॉक ने। हम बोलते हैं कि कोशिका की खोज की रॉबर्ट हुक, लेकिन वो कोशिका मृत थी। उसके बाद बोलते हैं जीवित कोशिका की खोज ल्यूवेनहॉक ने की, तो यही बैक्टीरिया की खोज इन्होंने की थी, है ना। जो बैक्टीरिया की खोज की थी वही बैक्टीरिया जो है फर्स्ट लिविंग सेल है, है ना। First living cell, first living cell जिसकी खोज की थी, खोज हुई थी। उसके बाद जो आरबीसी है, लाल रक्त कणिका या फिर लाल रक्त कोशिका, इसकी खोज इन्होंने की। इन्होंने स्पर्म सेल की खोज की, शुक्राणु कोशिका की, इन्होंने प्रोटोजोआ की खोज की। ये सारी बातें हैं जो आप ध्यान में रख सकते हो। लुइस पाश्चर, फर्मेंटेशन, फर्मेंटेशन की खोज इन्होंने की, यानी कि किण्वन। उसके बाद रैबीज, रैबीज के टीके की खोज इन्होंने की, रैबीज वैक्सीन, रैबीज वैक्सीन की खोज इन्होंने की। रोगों का जर्म मत सिद्धांत किसने दिया? रोगों का जर्म मत सिद्धांत, रोगों का जर्म मत सिद्धांत क्या है? इंग्लिश में बोलते हैं जर्म थ्योरी ऑफ डिजीज।
इसका सीधा सा मतलब है कि जर्म के कारण डिजीज होती है, यानी पैथोजन, रोगाणु के कारण रोग होता है, बीमारियां होती है। यही है जड़मत सिद्धांत। पैथोजन के कारण, जर्म के कारण, रोगाणु के कारण रोग होता है, बीमारियां होती है। तो क्या पहले लोगों को नहीं पता था कि इन सब के कारण बीमारियां होती है? तो आंसर है हाँ, पहले लोगों को नहीं पता था कि जो बीमारियां हैं वो पैथोजन के कारण है ना, रोगाणुओं के कारण, सूक्ष्म जीवों के कारण होती है, जो कि पैथोजन कहलाता है। पहले लोग मानते थे कि पिछले जन्म का किया हुआ कोई पाप होगा, भगवान ने शाप दिया है, कोई बुरा काम किया होगा, इसीलिए ये सारी जो है बीमारियां हो रही है। किसी सूक्ष्म जीव के कारण जो कि पैथोजन है उसके कारण ये बीमारियां हो रही है, ये लोगों को नहीं पता था। तो ये बताया किसने? लुइस पाश्चर ने, है ना, लुइस पाश्चर। देखो Louis Pasteur, Louis Pasteur plus Robert Koch, दोनों नाम जो है आप ध्यान में रखिए। Robert Koch, Louis Pasteur and Robert Koch, दोनों नाम आप ध्यान में रखेंगे। डी हमारा आंसर। जो रॉबर्ट हुक थे इन्होंने क्या किया था? सेल की खोज की थी, है ना, सेल की खोज की थी, लेकिन वो जो सेल थी वो मृत थी, डेड थी, ठीक है। पुरकिंजे, इन्होंने प्रोटोप्लाज्म वर्ड दिया था। प्रोटोप्लाज्म जो शब्द है ये इन्होंने दिया था। प्रोटोप्लाज्म यानी कि जीव द्रव्य, जीव द्रव्य, ये जो शब्द है, ये जो टर्म है, ये दिया था पुरकिंजे ने। प्रतिरोधी सिद्धांत किसने दिया? प्रतिरोधी सिद्धांत किसने दिया? एंटीसेप्टिक थ्योरी, एंटीसेप्टिक थ्योरी है ना, एंटीसेप्टिक थ्योरी या फिर बोल दे एंटीसेप्टिक, एंटीसेप्टिक सर्जरी, ये दिया जोसेफ लिस्टर ने। एक समय था जब मरीजों का सर्जरी किया जाता था तो उनको हो जाता था इन्फेक्शन। इन्फेक्शन होने के बाद घाव ठीक होने के बजाय घाव और गहरा हो जाता था, उसके बाद अन्य बीमारियां भी हो जाती थी। तब इन्होंने एंटीसेप्टिक थ्योरी दिया, एंटीसेप्टिक सर्जरी का टेक्निक दिया। इन्होंने कहा कि देखो भैया, जहां पर आप सर्जरी कर रहे हैं पहले उन सारे स्थानों को, उन सारे जगहों को स्टेरिलाइज कर दो, यानी कि रोगाणु रहित कर दो। जिन भी जिन भी इंस्ट्रूमेंट का आप यूज कर रहे हैं सर्जरी के लिए, जिन भी यंत्रों का इस्तेमाल कर रहे हैं, उन सारे को स्टेरिलाइज कर दो, उन सारे को स्टेरिलाइज कर दो, यानी कि उन सारे को रोगाणु रहित कर दो। उन सारे पर ऐसा केमिकल मारो कि सारे के सारे बैक्टीरिया बैक्टीरिया जो भी हो सारे नष्ट हो जाए। तो इन्होंने इस्तेमाल किया था उस समय कार्बोलिक एसिड, है ना, कार्बोलिक एसिड, कार्बोनिक नहीं है भाई, कार्बोलिक है, कार्बोलिक एसिड, जिसे हम लोग फेनॉल कहते हैं, इसे हम लोग फेनॉल कहते हैं। और ये देख लो, ये है आपका स्ट्रक्चर। ये क्या है? C six H five O H, ये है फिनॉल। जीवाणु या खमीर द्वारा किण्वन की खोज किसने की? देखो खमीर जो है एक कोश के कवक है, खोज की लुईस पाश्चर ने। डी हमारा राइट आंसर, लुईस पाश्चर ने। क्या होता है इसमें? जो स्टार्च है या फिर जो ग्लूकोज है, इसको इसको कन्वर्ट किया जाता है अल्कोहल में, अल्कोहल में या फिर एसिड में। ऑक्सीजन चाहिए क्या? नहीं चाहिए, ऑक्सीजन के एब्सेंस में होता है। ये एक अवायवीय प्रक्रिया है और ये सब करवाने के लिए ईस्ट का इस्तेमाल किया जाता है या फिर बैक्टीरिया का इस्तेमाल किया जा सकता है जो यूजफुल बैक्टीरिया है। ठीक है, इसी अल्कोहल का इस्तेमाल शराब बनाने में, बियर बनाने में किया जाता है। सूक्ष्म जीवों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? सूक्ष्म जीव विज्ञान कहा जाता है। इंग्लिश में बोलते हैं माइक्रोबायोलॉजी। माइक्रोबायोलॉजी इसी का ब्रांच है जीवाणु विज्ञान, बैक्टीरियोलॉजी। इसी माइक्रोबायोलॉजी का ब्रांच है वायरोलॉजी, यानी कि वायरोलॉजी वायरस का अध्ययन करेगा, बैक्टीरियोलॉजी में बैक्टीरिया का अध्ययन किया जाएगा, माइक्रोबायोलॉजी में सारे सूक्ष्म जीवों का अध्ययन किया जाएगा। माइकोलॉजी क्या है? Study of fungi, study of fungi, कवकों का अध्ययन, माइक्रो सॉरी माइकोलॉजी। सूक्ष्म जीव विज्ञान के जनक है, सूक्ष्म जीव विज्ञान के जनक कहे जाते हैं ल्यूवेनहॉक, है ना, ल्यूवेनहॉक, जिन्होंने बैक्टीरिया की खोज की थी, जीवाणु की खोज की थी। लेकिन पास्चर एंड रॉबर्ट कोच, इन दोनों को कहा जाता है father of father of modern father of modern microbiology, father of modern micro father of modern microbiology. जीवाणुओं के संबंध में असत्य चुने। जीवाणु एक कोश के होते हैं, प्रोकैरियोट होते हैं, केंद्रकाभ की उपस्थिति यानी कि वही नेकेड डीएनए, नेकेड डीएनए जो साइटोप्लाज्म में होता है, नग्न डीएनए जो साइटोप्लाज्म में होता है जिसे हम लोग केंद्रकाभ न्यूक्लियोइड कहते हैं, यह भी सही है। कोशिका भित्ति की अनुपस्थिति गलत हो जाएगा। कोशिका भित्ति छोड़ो, कोशिका भित्ति के बाहर एक और परत होती है जिसे हम लोग कैप्सूल कहते हैं। हम लोगों ने देखा था ना, कैप्सूल कहते हैं।
जीवाणु नहीं पाया जाता है, जीवाणु हर जगह पाया जाता है, हर जगह पाया जाता है, कोई ऐसा जगह नहीं है जहां पर नहीं पाया जाता है, हर जगह पाया जाता है, हर जगह पाया जाता है। आसुत जल में नहीं पाया जाता है क्योंकि आसुत, क्योंकि जल से हम लोग क्या करते हैं, जीवाणु को भगा देते हैं आसवन के द्वारा। जल में होता है, जो बैक्टीरिया है वो जल में होते हैं, बट उसको हम लोग क्या करते हैं, मार देते हैं आसवन के जरिए, डिस्टिलेशन प्रोसेस के जरिए। तो ये जो आसित आसुत जल है ना, इसी को डिस्टिल्ड वाटर कहते हैं, डिस्टिल्ड वाटर कहते हैं, है ना, डिस्टिल्ड वाटर कहते हैं। पानी को जो है पहले हाई टेम्परेचर पर ले जाकर के भाप में कन्वर्ट किया जाता है, फिर उसको ठंडा कर दिया जाता है। तो ऐसा करने से जो हार्मफुल बैक्टीरिया होते हैं वो नष्ट हो जाते हैं, मर जाते हैं। गलत संबंध चुने। गोलाकार जीवाणु को हम लोग कोकस कहते हैं, सही है। छड़ाकार जीवाणु को बैसिलस कहते हैं, सही है। कौमाकार जीवाणु को विब्रियम कहते हैं, सही है। सर्पिलाकार जीवाणु को मोनोट्राइकस कहते हैं, नहीं, मोनोट्राइकस का मतलब अलग होता है। तो डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। यहां देख लीजिए, अगर बैक्टीरिया जो है गोलाकार है, है ना, गोलाकार है, स्फेरिकल है, या फिर बोल दे कि राउंड शेप्ड है, तो उस बैक्टीरिया को हम लोग कोकस बोलते हैं। कोकस जो है सिंगुलर वर्ड है, प्लूरल वर्ड होता है कोकाई, जो यहां पर है। अगर बैक्टीरिया मान लीजिए कि रॉड शेप्ड है, छड़ाकार है, तो उसे हम लोग बैसिलस कहते हैं, प्लूरल होता है बैसिलाई। अगर बैक्टीरिया मान लीजिए कि स्पाइरल शेप्ड है, है ना, स्पाइरल शेप्ड है, तो उस बैक्टीरिया के नाम में आपको स्पाइरिला मिल जाएगा। और अगर बैक्टीरिया का जो शेप है वो कॉमा कार है, है ना, कॉमा शेप्ड है, तो उसे हम लोग विब्रियो बोलते हैं। जैसे विब्रियो कॉलेरी आपने सुना होगा, विब्रियो कॉलेरी। लैक्टोबैसिलस आपने सुना होगा, दूध से दही बनाने वाले जो बैक्टीरिया होते हैं लैक्टोबैसिलस, क्योंकि वो छड़ाकार है इसलिए बैसिलस है वहां पर नाम में। विब्रियो कॉलेरी कॉमा शेप के होते हैं इसीलिए विब्रियो लगा हुआ है नाम में। जैसे नाइट्रोकोकस आपने सुना थोड़ी देर पहले, नाइट्रोकोकस, कोकस क्यों? क्योंकि गोलाकार है। बिना कशाभिका वाले जीवाणु को कहते हैं। देखो कशाभिका का मतलब फ्लैजला होता है, फ्लैजलम होता है, फ्लैजलम, फ्लैजला जो चाहिए होता है बैक्टीरिया को चलने के लिए। अगर बैक्टीरिया के पास मान लो कि फ्लैजला है ही नहीं, बैक्टीरिया के पास फ्लैजला है ही नहीं, ये बैक्टीरिया है, इसके पास फ्लैजला है ही नहीं, तो ये एट्राइकस है, अकशाभी है, कशाब नहीं है। अगर बैक्टीरिया के पास मान लीजिए कि एक फ्लैजला है, अगर बैक्टीरिया के पास मान लीजिए कि एक फ्लैजला है, ये लो एक फ्लैजला बना दिया, तो ये मोनोट्राइकस है। मोनो का मतलब एक होता है। अगर बैक्टीरिया के पास दो फ्लैजला है अपोजिट एंड पर, एक दूसरे के अपोजिट एंड पर, तो ये एम्फीट्राइकस है ना, एम्फीट्राइकस। लोफोट्राइकस में क्या होगा, एक ही एंड पर जो है दो से ज्यादा फ्लैजलम होंगे, दो से ज्यादा फ्लैजलम होंगे, ऐसे तीन चार पांच ऐसे हो सकते हैं। यह लोफोट्राइकस। हमारा आंसर यहां पर ए हो जाएगा।
अगर मान लीजिए ये बैक्टीरिया है और इसके पूरे या पूरे यानी कि चारों तरफ, चारों तरफ ऐसे फ्लैजिला हो तो इसे हम लोग पेरीट्राइकस बोलते हैं, पेरीट्राइकस, है ना, पेरीट्राइकस। जीवाणुओं की कोशिका भित्ति बनी होती है, किससे बनी होती है? म्यूरिन की, पेप्टिडोग्लाइकन, म्यूरिन। जीवाणु कोशिका का माइटोकॉन्ड्रिया किसे कहा जाता है? जीवाणु कोशिका का माइटोकॉन्ड्रिया किसे कहा जाता है? यह कहा जाता है मिसोसोम को, है ना, मिसोसोम को। ये मान लीजिए कि कोशिका भित्ति है, है ना, कोशिका भित्ति है और ये कोशिका झिल्ली है। मीसोसोम क्या होता है कि कोशिका झिल्ली का कोशिका द्रव में ऐसे इनफोल्डिंग होता है, ऐसे इनफोल्डिंग होता है। इसमें इसका अपना जेनेटिक मटेरियल होगा जो ऐसे ही आपको पता ही है नग्न परा होता है। कुछ प्लाज्मिड भी होगा और कुछ आपके राइबोसोम्स भी होंगे, सेवेंटी एस राइबोसोम, ठीक है। ये जो संरचना है इसे कहा जाता है मीजोजोम। ये है मीसोसोम, ये है मीसोसोम। देखो कई सारे काम होते हैं इनका, जो है कई सारा काम है। डीएनए का कॉपी बनाना, डीएनए रेप्लिकेशन, डीएनए का प्रतिकृति बनाना, प्रतिकृति यानी कि कॉपी बनाना, सेल डिवीजन में रोल प्ले करता है। उसके बाद श्वसन में, रेस्पिरेशन में, श्वसन में रोल प्ले करता है, इसीलिए हम बोलते हैं कि ये माइटोकॉन्ड्रिया के जैसा है। उसके बाद सेल वॉल के बनने में, सेल वॉल फॉर्मेशन में, तो इन सारों, इन सारे में जो है इनका रोल होता है मीसोसोम का। ये क्या है? ये है राइबोसोम, ये है राइबोसोम सेवेंटी एस टाइप का, इनके दो सब यूनिट्स होते हैं, 50S एंड 30S। जीवाणुओं के कोशिका द्रव में पाया जाता है, जीवाणुओं के कोशिका द्रव में पाया जाता है राइबोसोम। जो प्रोकैरियोट्स होते हैं उनमें कोशिकांग के नाम पर केवल राइबोसोम होता है, है ना, केवल राइबोसोम होता है, और वो भी कौन सा, 70S। मैंने आपसे कहा दो सब यूनिट्स होते हैं, जो बड़ा वाला सब यूनिट है वो है 50S, जो छोटा वाला है वो है 30S। जो आपके यूकैरियोट्स होते हैं, जो आपके यूकैरियोट्स होते हैं, यूकैरियोट्स के माइटोकॉन्ड्रिया में और प्लास्टिड में यानी कि लवक में, जैसे कि क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट, इनमें भी जो राइबोसोम होता है वो, इनमें भी जो राइबोसोम होता है वो 70S ही होता है, है ना, 70S ही होता है। लेकिन यूकैरियोट्स के साइटोप्लाज्म में, साइटोप्लाज्म में 80S होता है। इसका सब यूनिट है 60S एंड 40S। जीवाणु होते हैं केवल स्वपोषी नहीं, केवल परपोषी भी नहीं, कुछ स्वपोषी अधिकतम परपोषी, ये सही है, न स्वपोषी न ही परपोषी, ये गलत हो जाएगा। सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अधिकतम देखो परपोषी है, अधिकतम परपोषी है। ऑक्सीजनित प्रकाश संश्लेषक स्वपोषी जीवाणु का उदाहरण है। तो हरित सल्फर जीवाणु और बैंगनी सल्फर जीवाणु, इनके बारे में मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि ये फोटोसिंथेसिस करते हैं, लेकिन ऑक्सीजन बाई प्रोडक्ट के रूप में नहीं बनाते हैं, क्योंकि हाइड्रोजन की प्राप्ति के लिए ये जल का इस्तेमाल ना करते हैं, ये इस्तेमाल करते हैं हाइड्रोजन सल्फाइड का। तो बाई प्रोडक्ट में ऑक्सीजन कहाँ से मिलेगा? बाई प्रोडक्ट में सल्फर मिलेगा, बाई प्रोडक्ट में सल्फर मिलेगा। जो नॉस्टॉक है ये साइनोबैक्टीरिया है जो कि फोटोसिंथेसिस करते हैं, वो भी ऑक्सीजेनिक। और जो नाइट्रोबैक्टर है ये तो कीमो ऑटोट्रॉफ है, ये तो, ये तो रसायन, ये तो रसायन स्वपोषी है, ये तो रसायन स्वपोषी है। रसायन संश्लेषक स्वपोषी का उदाहरण है। नाइट्रोकोकस है, नाइट्रोबैक्टर है, नाइट्रोसोमोनास है, ये सारे के सारे, ये याद रखिएगा। रसायन स्वपोषी के उदाहरण में आपको यही तीन ध्यान में रखने हैं, एग्जाम में आएगा भी तो यहीं से आ जाएगा। जो वायुमंडलीय नाइट्रोजन है, ये जो वायुमंडलीय नाइट्रोजन है, ये जो वायुमंडलीय नाइट्रोजन है इसको प्लांट डायरेक्ट नहीं ले सकता है, तो इस वायुमंडलीय नाइट्रोजन को जो है कन्वर्ट किया जाता है अमोनिया में, अमोनिया में। और ये कन्वर्ट किया जाता है किसके द्वारा, देख लो। पहले तो साइनोबैक्टीरिया का नाम आप ध्यान में रखें, जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, Nostoc nitrogen fixing bacteria, cyanobacteria, Nostoc. उसके बाद एनाबिना, और कुछ बैक्टीरिया और है जैसे कि राइजोबियम, आपने सुना होगा राइजोबियम, जो दलहनी पादप होते हैं उनके जड़ों में होते हैं, राइजोबियम। उसके बाद एजो, एजो, एजोटोबैक्टर। बस इतने नाम आप ध्यान में रखो नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया के तौर पर। ये दोनों हमारे बैक्टीरिया कहे जाते हैं सिंपली, और ये दोनों आपके साइनोबैक्टीरिया है, है ना, साइनोबैक्टीरिया, ऊपर के दोनों साइनोबैक्टीरिया हैं। उसके बाद देखिए इस अमोनिया को, इस अमोनिया को कन्वर्ट किया जाएगा नाइट्राइट में। ये नाइट्राइट है और ये कन्वर्ट करेगा कौन, नाइट्रोसोमोनास, और कन्वर्ट करेगा नाइट्रोकोकस। फिर इस नाइट्रेट को, सॉरी नाइट्राइट को कन्वर्ट किया जाएगा किसमें, नाइट्रेट में। और यहां पर आपको ध्यान में रखना है, यहां पर आपको ध्यान में रखना है नाइट्रोबैक्टर, नाइट्रोबैक्टर। और फिर इस नाइट्रेट को कन्वर्ट कर दिया जाएगा वायुमंडलीय नाइट्रोजन में। और यहां पर आप ध्यान में रख सकते हो स्यूडोमोनास, स्यूडोमोनास बैक्टीरिया। यह है पूरा आपका nitrogen cycle, nitrogen cycle. Ammonia से लेकर के नाइट्रेट तक का जो पूरा कन्वर्जन है ये आपका कहलाता है नाइट्रिफिकेशन, है ना, नाइट्रिफिकेशन यानी कि नाइट्रीकरण। और ये जो है ये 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 कहलाता है डीनाइट्रिफिकेशन, डीनाइट्रिफिकेशन, और ये कहलाता है नाइट्रोजन फिक्सेशन। एक परपोषी जीवाणु हो सकता है, अगर परपोषी है तो परजीवी भी हो सकता है, मृतोपजीवी भी हो सकता है, सहजीवी भी हो सकता है, इनमें से कोई भी हो सकता है। परपोषी तो कई प्रकार के होते हैं ना, मृतोपजीवी, सहजीवी, परजीवी, कई प्रकार के हो सकते हैं, तो इनमें से कोई भी हो सकता है। निम्न में से किसमें लैंगिक जनन नहीं देखा जाता है? लैंगिक जनन नहीं देखा जाता है। देखिए जीवाणुओं में लैंगिक जनन होता है, लेकिन नील हरित शैवाल में अलैंगिक जनन ही होता है, बाइनरी फिजन होता है, द्विखंडन होता है, लैंगिक जनन नहीं देखा जाता है।
निम्नलिखित में से कौन सा जीव समूह तेजी से वृद्धि करता है? यह है जीवाणु। एक जीवाणु को रात में छोड़ दो, सुबह तक उठोगे तो लाखों की संख्या में कन्वर्ट हो चुका होगा। जीवाणुओं के लैंगिक जनन में होता है युग्मक, युग्मक का निर्माण यानी कि गैमीट्स बनते हैं, नहीं बनते हैं, ना ही फर्टिलाइजेशन होता है, ना ही जाइगोट बनता है, क्योंकि ये सारे ही चीजें एब्सेंट हैं, ये सारे ही इवेंट्स जो है एब्सेंट है, ये सारे ही जो इवेंट्स हैं ये एब्सेंट हैं, ये नहीं होते हैं। इसीलिए हम बोलते हैं कि जो बैक्टीरिया है उनमें वास्तविक लैंगिक जनन, true sexual reproduction, true sexual reproduction ये क्या है कि एब्सेंट है, ये एब्सेंट है, नहीं होता है। अनुवांशिक पुनर्योजन होता है, केवल डीएनए का ट्रांसफर होता है, केवल जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन होता है, केवल डीएनए का ट्रांसफर होता है, केवल और केवल डीएनए का ट्रांसफर होता है, केवल डीएनए का ट्रांसफर होता है। डीएनए में जीन होता है तो केवल जीन का ट्रांसफर होता है, बस हो गया, जीन का ट्रांसफर होता है, उसी को बोलते हैं कि लैंगिक जनन हो गया। बाकी ये सारे नहीं होते हैं, इसलिए बोलते हैं कि वास्तविक लैंगिक जनन का अभाव है बैक्टीरिया के अंदर। निम्न में से कौन सा एक जीवाणुओं में लैंगिक जनन का विधि नहीं है? लैंगिक जनन के जीवाणुओं में तीन विधि है, संयुग्मन, जीन वहन, रूपांतरण, है ना। संयुग्मन यानी कि कंजुगेशन, कंजुगेशन, जीन वहन यानी कि ट्रांस, जीन वहन यानी कि ट्रांसडक्शन, रूपांतरण यानी कि ट्रांसफॉर्मेशन। देखो संयुग्मन में क्या होता है कि जैसे दो जीवाणु हैं, ये एक जीवाणु है और ये एक जीवाणु है, इन दोनों के पास भाई खुद का अपना अपना पाइलस होगा यानी कि पिलाई होगा, इनके पास अपना पाइलस है, इनके पास अपना पाइलस है, दोनों पाइलस आकर के अटैच हो गए और इसके थ्रू क्या होता है, डीएनए का ट्रांसफर हो जाता है। जो इसका प्लास्मिड है ये यहाँ से यहाँ चला जाएगा, मतलब इन दोनों बैक्टीरिया में से एक लेगा दूसरा देगा, एक डोनर होगा एक रेसिपिएंट होगा। तो यहाँ पर जो डीएनए ट्रांसफर होता है वो प्लाज्मिड का होता है। तो ये है कंजुगेशन। ट्रांसडक्शन ये आप याद रखेंगे कि ये बैक्टीरिया के थ्रू होता है, through bacteria, through sorry bacteria नहीं वायरस, वायरस, और उस वायरस को हम लोग बोलते हैं बैक्टीरियोफेज। जो वायरस बैक्टीरिया पर अटैक करे उसे हम लोग बैक्टीरियोफेज बोलते हैं। तो मान लीजिए कोई वायरस है जो किसी बैक्टीरिया के सेल में घुस गया, उसके डीएनए को तोड़ दिया, उसके अनुवांशिक पदार्थ को तोड़ दिया, डीएनए को तोड़ दिया, बैक्टीरिया को मार दिया और उसका डीएनए लेकर के चल दिया किसी दूसरे बैक्टीरिया पे अटैक करने के लिए। तो जब दूसरे बैक्टीरिया में घुसेगा तो पहले वाले बैक्टीरिया का डीएनए भी उस वायरस के पास है, वो उसमें डालेगा, तो डीएनए का ट्रांसफर हो गया, तो हो गया ट्रांसडक्शन, है ना, लैंगिक जनन हो गया। ट्रांसफॉर्मेशन में क्या होगा, जैसे मान लीजिए कोई बैक्टीरिया है, ये एक बैक्टीरिया है, इनके पास तो खुद का अपना डीएनए है ही, खुद का डीएनए है। अब बाहर में देखा कि दूसरे बैक्टीरिया का डीएनए पड़ा हुआ है तो लपक लिया। तो इस जीवाणु ने क्या किया, अपने सेल के बाहर का जो वातावरण है वहां से डीएनए, दूसरे बैक्टीरिया का डीएनए ले लिया। तो ये सिंपल सा ट्रांसफॉर्मेशन है। ट्रांसफॉर्मेशन में यही होता है कि अपने वातावरण से जो है दूसरे बैक्टीरिया का डीएनए ले लिया जाता है। तो इन सारे ही केस में देखो तो किसी न किसी तरीके से डीएनए का ट्रांसफर हुआ है, ना तो गैमीट बना है, ना ही उनका फ्यूजन हुआ है, है ना, ना ही जायगोट बना है। इसीलिए वास्तविक लैंगिक जनन हम नहीं बोलते हैं। अलैंगिक जनन में सबसे कॉमन है द्विखंडन, डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ये लैंगिक जनन नहीं है, अलैंगिक जनन है। विषाणुओं द्वारा जीवाणुओं में लैंगिक जनन क्या कहलाता है? अभी हम लोगों ने देखा ट्रांसडक्शन, जीन वाहन। दूध से दही या पनीर बनने में या दूध के खट्टा होने में कौन सा जीवाणु कार्य करता है? लैक्टोबैसिलस आप लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, इसी को लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया भी कहते हैं, लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया, क्योंकि दूध में जो शुगर होता है उसी को कन्वर्ट कर दिया जाता है लैक्टिक एसिड में, जिसके कारण दूध खट्टा हो जाता है, दही खट्टा होता है ना लैक्टिक एसिड के कारण। राइजोबियम मैंने आपसे कहा कि ये नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया है, ये नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया है, ये नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया है। जो आपके दलहनी पादप होते हैं, सोयाबीन है, मटर है, बहुत सारे प्लांट हैं, उनके जड़ों में ये राइजोबियम जीवाणु होते हैं नाइट्रोजन को फिक्स करने के लिए। ई कोलाई जो है हमारे आंत में होते हैं, हमारे आंत में होते हैं, इंटेस्टाइन में होते हैं। अच्छा, हम लोग प्लांट जो खाते हैं तो उस प्लांट के सेल में सेल वॉल होती है और वो बनी होती है सेलुलोज से, है ना, सेलुलोज से। तो जो हम प्लांट खाते हैं तो सेलुलोज भी खाते हैं, लेकिन हम सेलुलोज को पचा नहीं पाते हैं। सेलुलोज को हम लोग पचा नहीं पाते हैं क्योंकि सेलुलोज को पचाने के लिए एंजाइम चाहिए सेल्यूलेज, है ना, सेल्यूलेज एंजाइम चाहिए।
हालांकि सेलुलोज जो है हमारे पाचन को आसान बनाता है, जरूरी है, लेकिन हम उसे पचा नहीं पाते हैं, उससे हमारे बॉडी को कोई पोषक तत्व नहीं मिलता है, बट हमें हेल्प मिलता है, पाचन को आसान बना बनाया जाता है सेलुलोज के द्वारा, लेकिन हम इसको पचा नहीं पाते हैं। क्यों नहीं पचा पाते हैं? क्योंकि हमारे बॉडी में ये एंजाइम नहीं मिलता है। लेकिन जो आपके शाकाहारी होते हैं, शाकाहारी जानवर होते हैं, वो इसको पचा लेते हैं, क्योंकि उनके आमाशय में जो है ये रूमिनोकोकस बैक्टीरिया होते हैं। ये रूमिनोकोकस जो है ये बैक्टीरिया होते हैं जो इस वाले एंजाइम को सिक्रेट करते हैं और वो सेलुलोज को पचा लेते हैं। ये मिलेगा आपको जो शाकाहारी जानवर है उनके आमाशय में या फिर आंत में बोल दो, है ना, जो आपके रूमिनेंट एनिमल होते हैं उनके आमाशय में मिल जाएगा। डेयरी उद्योग में दूध को 15 सेकेंड तक 71 डिग्री सेल्सियस तक गर्म करके तेजी से ठंडा करना क्या कहलाता है? दूध को 71 डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाएगा 15 से 20 सेकंड तक, फिर तेजी के साथ ठंडा कर दिया जाएगा, लगभग 10 डिग्री सेल्सियस तक ठंडा कर दिया जाएगा। इस पूरे प्रोसेस को पाश्चुरीकरण कहते हैं, पाश्चुराइजेशन कहते हैं, जिसका कॉन्सेप्ट लुइस पाश्चर ने दिया था। निम्न में से कौन सा एक प्रतिजैविक नहीं है? देखो स्ट्रेप्टोमाइसिन, टेरामाइसिन, एरिथ्रोमाइसिन, ये सारे एंटीबायोटिक्स हैं और ये सारे जो हैं एंटीबायोटिक्स आपके मिलते हैं एक्टिनोमाइसिटीज से, एक्टिनोमाइसिटीज से, जो कि बैक्टीरिया का एक ग्रुप है जो कि कवक जैसा है। तो डिस्प्रिन हमारा आंसर। नाइट्रीकरण जीवाणु अमोनिया को डैश बदल देते हैं, अमोनिया को डैश में बदल देते हैं। हम लोगों ने जस्ट देखा थोड़ी देर पहले, अमोनिया को पहले नाइट्राइट में, उसके बाद नाइट्रेट में, तो यहाँ पर नाइट्रेट है तो डी हमारा आंसर हो जाएगा। जीवाणु ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में, ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में कार्बनिक पदार्थों का अपघटन किस प्रक्रिया द्वारा करते हैं? तो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में स्टार्च या ग्लूकोज को अल्कोहल या एसिड में कन्वर्ट करना, फर्मेंटेशन होता है, किण्वन होता है, ये हमारा आंसर। मोनेरा जगत का सामान्य लक्षण नहीं है, कोशिका भित्ति की अनुपस्थिति, ये सामान्य लक्षण नहीं है। माइकोप्लाज्मा के पास नहीं है, बाकी सबके पास तो है ही। एक कोशिकीय होते हैं, ठीक है, प्रोकैरियोटिक होते हैं, सही है, स्वपोषी एवं परपोषी होते हैं, ये भी सही है। जीवाणु जिसकी कोशिका एकमात्र कॉमा है, यानी कॉमा शिफ्ट जो है बैक्टीरिया है, तो विब्रियो बोलेंगे, ये हमारा आंसर। बैसिली बोलते हैं अगर छड़ाकार होता है, स्पाइरली बोलते हैं अगर सर्पिलाकार होता, कोकाई बोलते हैं अगर गोलाकार होता। तो इसी के साथ हमारा ये जो पूरा वीडियो है ये कंप्लीट होता है। आई होप आपको मजा आया होगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, लाइक कीजिए वीडियो को। और ये पीडीएफ डाउनलोड करना है तो हमारे ऐप पर आइए, यहाँ पर क्लिक कीजिए, साइन इन करने के बाद यहाँ पर क्लिक कीजिए, फ्री मटेरियल नाम से एक ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक करना। Mission Railway 2024 नाम से फोल्डर मिलेगा, उसमें आपको दो पीडीएफ मिलेंगे किंगडम मोनेरा के ऊपर, एक ये जो मैंने आपको अभी बताया, दूसरा सवालों का पीडीएफ जो कि ए फोर साइज में होगा। Thank you so much.